नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताज़ा वीडियो में। ये वीडियो तुला राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 24 जनवरी के दिन तुला राशि वाले जातकों के जीवन में दो बड़े शुभ समाचारों की प्राप्ति होने वाली है। इन लोगों के जीवन के सारी समस्याओं से, दुख तकलीफों से, आर्थिक तंगियां और आपके जीवन के परेशानियों से आपको छुटकारा मिलने वाला है। कार्य, व्यापार, व्यवसाय के क्षेत्र में बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। आपके सोचे हुए कार्य सफल होंगे। इस समय भविष्य को लेकर प्लानिंग बना सकते हैं। आपके जीवन की सारी के सारी समस्याओं से आपको छुटकारा भी मिलेंगे। आपको जीवन में कुछ नया और कुछ अनोखा करने के मौके भी प्राप्त होने वाला है। इस समय आपके शत्रुओं से आपको निजात मिलने वाला है और आपके सारे के सारे शत्रु भी आपके दोस्त बनने वाले हैं। लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो मित्रों, तुला राशि वाले जातकों के जीवन की परेशानियां अवश्य दूर होंगे। आप अपनी आर्थिक स्थिति में काफी बड़ा खुशखबरी की प्राप्ति कर सकोगे। आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। इस समय आपको लगातार कई प्रकार के सुनहरे अवसरों की प्राप्ति करने के मौके भी प्राप्त होंगे। भविष्य में आप किसी नई योजनाओं को लागू कर सकते हैं, नए कामकाजों को करने का प्रयास कर सकते हैं। मित्रों, इस समय आपकी बनाई गई योजनाएं सफल होंगी और बहुत ही जल्द आप अमीर बनने वाले हैं। तुला राशि वाले जातकों को आर्थिक स्थिति को काफी बेहतर करने के मौके भी प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी सोई भी किस्मत भी जगन चमकने वाली हैं और आपके जीवन की परेशानियां और समस्याओं से आपको छुटकारा भी प्राप्त होंगे। आपके जिंदगी से छुपी कुछ नई बातें भी आपको जानने को, सुनने को, समझने को मिल सकती हैं। किस्मत के सहारे आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। शनिदेव जी की कृपा से आप अपने करियर में लगातार प्रगति की ओर बढ़ेंगे। आपका सोचा हुआ कार्य पूरे होंगे। आपका व्यवहार लोग भी आपकी ओर आकर्षित होंगे। वैवाहिक जीवन में खुशियां बने रहेंगे और आपकी सेहत भी काफी अच्छे होंगे। प्रेम प्रस्ताव मिल सकते हैं। आपको सफलता की प्राप्ति होंगे। शनिदेव जी के प्रभाव से कई सालों से रुके हुए कार्य भी तेजी से बनेंगे। आपको संतान की तरफ से शुभ समाचार मिलेंगे। यदि आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, यह समय आपके लिए बेहद ही विशेष रहेगा। शनिदेव जी की कृपा से आपके जीवन के सभी विनाशकारी शक्तियां भी दूर भागेंगे। आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। तथा विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत ही अनुकूल रहेंगे। शनिदेव महाराज की कृपा से आपके घर में धन से जुड़ी आपके सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा भी मिलते रहेंगे। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल कर सकते हैं और शादीशुदा जीवन में खुशियां बने रहेंगे। आपके सभी काम सफलतापूर्वक पूरे होंगे। बिजनेस में कोई भी रिस्क न करें। लोग भी आपको उधार पैसा देने से बचने का प्रयास करें। छात्रों के लिए दिन बहुत ही बेहतरीन रहेगा। मित्रों, यह समय तुला राशि वाले जातकों को कोई विशेष सफलता और किसी विशेष मित्र से आपको अचानक उपहार मिलने से आपका मन काफी प्रसन्न होंगे। परिवार के लोगों के साथ आपके संबंध काफी अच्छे होंगे। परिवार की आर्थिक स्थितियां भी आपके अवश्य मजबूत होंगे। आप अपने योजनाओं को सफल बनाने का प्रयास कर सकते हैं। जीवन में बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति कर सकते हैं। तुला राशि वाले जातकों के सारे बिगड़े कार्य भी बनेंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सफलता मिलेंगे, बीमारी का खात्मा होंगे और एक नया सा जीवन भी मिलेगा। जिस भी काम को आप हाथों में डालेंगे आपके सारे काम बन जाएंगे। जीवन में माता रानी का चमत्कार होंगे, धन लाभ होगा, दुश्मनों का नाश होंगे और काफी समय से मन में संजोई गई सारी की सारी इच्छाएं पूर्ण होंगे। आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति होंगे। डूबते हुए बिजनेस को सहारा भी आसानी से मिलेंगे। नौकरी में तेजी से तरक्की होंगे और किसी अजनबी इंसान के द्वारा आपको ज्यादा से ज्यादा लाभ की प्राप्ति होंगे। बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद से आपके घर में सभी मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। जो परिवर्तन आपको पिछले कई सालों से न हुए थे वह कुछ ही दिनों में होने वाला है।
मित्रों, भगवान भोलेनाथ जी की कृपा से दूसरों के सहयोग लेने में आपको सफलता मिल सकती है। जीवन साथी का सहयोग भी आपको अवश्य हासिल होंगे। आप अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपने जीवन में प्रयासरत रह सकते हैं। आपके जीवन में अनोखे परिवर्तन हो सकते हैं। आप अपने रुके हुए और सारे कार्य को पूरा कर सकते हैं। आपके जीवन में खुशियां दस्तक दे सकती हैं। आपको अपने सभी जरूरी कार्यों पर भी ध्यान केंद्रित करने होंगे। आपके पास काम अधिक हो सकते हैं और काम करने के लिए आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो सकते हैं। संपत्ति में भी धन निवेश करने की योजना बना सकते हैं। पैसों से संबंधित कोई भी उलझा हुआ मामला आप आसानी से सुलझा सकोगे। आप अपने किसी भी प्रकार के कोई भी जिम्मेदारियों की अनदेखी करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है। बुजुर्गों की अच्छी सलाह भी आपको प्राप्त होने वाली है। आप किसी बड़े से कार्य को कर सकते हैं। आप अपने ध्यान को केंद्रित कर सकते हैं और किसी खास लोगों से आपको बेहतरीन मुलाकात करने के मौके मिल सकते हैं। आप अपने कार्य प्रणाली में सुधार कर सकते हैं। आप लोगों को ऊर्जा के स्तर में बढ़ोतरी होंगी और भोलेनाथ जी की कृपा से आपकी मानसिक परेशानियां भी दूर होंगी। जो लोग काफ़ी लंबे समय से रोजगार की तलाश में भटक रहे थे उनको भी किसी अच्छी कंपनी से जॉब का ऑफर मिल सकता है। आपको माता पिता का आशीर्वाद आपके साथ बना रहेगा। आप किसी विशेष कार्य में आपके द्वारा की गई मेहनत भी सफल होंगी। आपका संपर्क भी प्रभावशाली लोगों से हो सकता है जो आपके लिए बेहद ही खास और बेहद ही फायदेमंद साबित होंगे। आपकी अस्थायी संपत्ति में भी बढ़ोतरी हो सकती है। आपको बड़े लाभ की प्राप्ति होंगी। आपके दुखों का अंत हो सकता है। आपको कारोबार में किया गया निवेश भी आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है। आपका रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है। पारिवारिक जीवन भी आपका सुखमय रह सकता है। आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत रहेगा। कारोबारियों के लिए यह समय अनुकूल रह सकता है। कारोबार में किया गया निवेश आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। अचानक से धन की लाभ प्राप्ति होंगी। आपका रुका हुआ पैसा भी आपको वापस प्राप्त होंगे। आपको ऐशो आराम की प्राप्ति होंगी। आप अपने पेशे से संबंधित किसी प्रतिष्ठित कार्य को कर सकते हैं। आपको कार्य क्षेत्र में नई उपलब्धि मिल सकती है। आपको साझेदारी के गठन से पहले सावधान रहने होंगे। आपको जीवन में सर्वश्रेष्ठ विकल्प को समझदारी से चुनने का प्रयास करने होंगे।
आप उत्साहित न हो, आप अपने बेकाबू जीवन को संभाले रखने की अवश्य कोशिश करें। आप अपनी आर्थिक स्थितियों में भी सुधार कर सकते हैं। पैसों को आप बचाने की कोशिश करें। पैसों का लगातार पानी की तरह बहना आपकी योजनाओं में रुकावटें को पैदा कर सकता है। ऐसे में थोड़ा सा धैर्य रखें। लेन देन के कार्य में भी आपको विशेष बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपकी शादीशुदा जिंदगी भी बेहतर होंगे। आपके सारे रिश्ते और रिश्तेदारों से दूर रहकर आप अपने समय किसी ऐसी जगह बिताना पसंद कर सकते हैं जहां जाकर आपको शांति की प्राप्ति हो सके। मित्रों, भोलेनाथ जी की कृपा से आपकी किस्मत भी फूल जैसी चमकने वाली है। आपको अचानक से कई प्रकार के मौके भी प्राप्त होने वाले हैं। आप अपने जीवन में कई प्रकार के संकटों और समस्याओं को दूर कर सकते हैं। मां लक्ष्मी का आपके घर में वास रह सकता है। आपका आने वाला जीवन बहुत ही सुखमय रह सकता है। जोखिम भरा कार्य करने से बचने का प्रयास करें। आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। निवेश करने के लिए आप अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं। भावनाओं के प्रति आपको नियंत्रण रहना पड़ सकता है। आपको बेहतर कार्य करने के मौके मिल सकते हैं। कार्य क्षमता में भी आपको कई प्रकार के दुख तकलीफें और समस्याओं को दूर करने के मौके मिल सकते हैं। आप अपने निजी क्षेत्र में कई प्रकार के बदलाव कर सकते हैं। आपको प्रेम संबंधों को लेकर आपके नसीब में बहुत सारे परिवर्तन हो सकते हैं। आप अपने दिन की शुरुआत काफी अच्छे से कर सकते हैं और दिन का अंत भी बेहतरीन बड़ी खुशखबरी से प्राप्त होंगे। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको अचानक से फायदे होंगे। दोस्तों के घर में किसी मांगलिक कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं। आप जिस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं उस क्षेत्र में आपको अच्छा फल मिल सकता है। आप कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। आय के नए स्रोत मिल सकते हैं। आपको उधार देवधन भी वापस मिल सकते हैं। जो व्यक्ति नौकरी कर रहे हैं उन लोगों को अपने बॉस से तरफ से बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। राजनीतिक के क्षेत्र में नए अवसरों की प्राप्ति होगी। नया आभूषण और मकान खरीदने का मन बना सकते हैं। आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। पैसों के मामले में आप भाग्यशाली रहेंगे। जल्दी ही आप मालामाल हो सकते हैं। आपको इस समय कुछ बातों पर ध्यान रखने की जरूरत हो सकती है। इस समय आलस्य को त्याग कर आप अपने कार्य क्षेत्र को पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। इसके साथ ही आपको धैर्य बनाए रखने की जरूरत होगी। आपको जीवन में, समाज में मान सम्मान बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। ऑफिस में पदोन्नति की प्राप्ति होगी। व्यापार में चली आ रही सभी प्रकार की परेशानियां दूर होंगी। आय के नए नए स्रोत स्थापित हो सकते हैं। आप अपने व्यापार जगत में कुछ नया बदलाव कर सकते हैं। नौकरी करने वालों को प्रमोशन के साथ साथ स्थानांतरण भी मिल सकता है। आने वाले समय में आपको नौकरी से संबंधित कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपके जीवन में आपको अनमोल वचन बोलने का प्रयास करने होंगे। आपके जीवन में आपको विशेष बड़े खुशखबरी मिल सकती हैं। आपको जीवन में लाभ के अवसर मिल सकते हैं जिनसे कि भविष्य में लाभ होंगे। व्यापार या अटके गए कार्य में तरक्की होने का योग बन रहा है। आप काफी हंसमुख रख सकते हैं। आय के स्रोतों में बढ़ोतरी होंगी। अविवाहित लोगों के जीवन में विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। आपका भाग्य भी आपकी मदद कर सकता है। पारिवारिक जीवन में आपके खुशियों का प्रवेश होंगे। आप जीवन में आनंद का अनुभव कर सकते हैं। आपको लाभ के कुछ अच्छे अवसर मिल सकते हैं। आपका मन में पढ़ाई में लगा रह सकता है। पुराने निवेशों का नतीजा मिल सकता है। भाग्य के बलबूते आपको आमदनी के नए स्रोत हासिल होंगे। संतान पक्ष से भी आपको सुखों की प्राप्ति होंगी। अचानक किसी करीबी रिश्तेदारों से कोई अच्छी खुशखबरी मिल सकते हैं, जिनसे कि आपका मन काफ़ी प्रसन्न होंगे। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपको अच्छे फ़ायदे प्राप्त होंगे। विशेष रूप से व्यापारी वर्ग के लोगों को व्यापार में भारी मुनाफा मिल सकता है। आपके करियर में नया बदलाव आने के योग बन रहे हैं। आर्थिक लाभ के मिलने के प्रबल योग हैं। सामाजिक क्षेत्रों में मान सम्मान की प्राप्ति होंगी। आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको बड़े से बड़ी मुश्किलों में भी सफलता हासिल होंगी। अगर आप मन लगाकर प्रयास करेंगे तो आपके जीवन में आपको सभी प्रकार के दुखों का अंत होने के मौके मिल सकते हैं। बार बार लगातार किया गया प्रयास आपको सफलता दिलाएगा। आपकी किस्मत भी अचानक से बदलने वाली है। शनि महाराज की कृपा से आपके जीवन में लगातार सफलता को हासिल कर सकते हैं। परिवार में माता पिता का सहयोग आपको सबसे अधिक मिलेंगे। लड़ाई झगड़ों से भी दूर रहने की आवश्यकता है। आपकी किस्मत भी बदलने वाली है। आपकी किस्मत बदलने के कारण आप अपने करियर में आप अपने साढ़े साथी का अंत कर सकते हैं। आपको जीवन में चल रहे पैसों के तंगियों को खत्म किया जा सकता है। अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है। आपके मार्ग में पैदा हो रही बाधाएँ भी समाप्त होंगी। आप अपने धंधों पर दिन रात तरक्की कर सकते हैं। आपके गृह क्लेश भी दूर होंगे। वित्तीय मामलों में भी अच्छा खासा सुधार हो सकता है। आप अपने अतिरिक्त आमदनी को बढ़ाने के कुछ नए स्रोत भी प्राप्त कर सकते हैं। नौकरी पेशा वाले लोगों को प्रमोशन मिल सकता है। आप अपने दुश्मनों पर विजय को हासिल कर सकते हैं। पैसों से जुड़े मामलों में भी आपके आसानी से सुलझेंगे। आपको अपने पुराने कर्जों से मुक्ति मिल सकती है। संतान पक्ष से भी आपको खुशखबरी और खुशी का एहसास होगा। समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। सगे संबंधियों के साथ आपके रिश्ते मज़बूत होंगे। माता की तरफ़ से भी आपको लाभ मिल सकता है। आप अपने मनचाहे कार्य में सफल होंगे। प्रभावशाली लोगों की सलाह से आपके लिए समय फ़ायदेमंद रह सकता है। अचानक से आपको धन की प्राप्ति होगी। आपको अपनी भागदौड़ का अच्छा नतीजा मिल सकता है। आप अपने प्रतिभा में निखार ला सकते हैं। लोग आपके कामकाजों की तारीफें करेंगे। आप अपने कामकाज पर ध्यान को केंद्रित कर सकते हैं। प्रेम संबंधों के लिए आने वाला समय मिला जुला रहने वाला है। जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं, उनको थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत होगी, क्योंकि आपका प्रेम संबंध भी उजागर होने का भय दिख सकता है। ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रखने की ज़रूरत होगी।